हेलो वेल्कुम टू माई चैनल जोतिस केक्स इन बेक्स आज में एक डॉल केक बनाने वाली हूं बहुत ही ब्यूटिफुल केक है तो आप लाज तक जरूर देखिएगा तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो यहां मैंने पहुंच लिया है और इसके टॉप लेयर को में हटा देती हूँ जो कि बाद में खाने के टाइम पर इसके वच्छी नहीं लगती है तो इसको हटा देना चाहिए और डूम आया है मेरी केक में तो इसे एक अच्छी हाइट आ जाएगी केक के लिए तो यह मैं आपे इसको सा सब्सक्राइब लिया है साइड से और इसके दिखिए मैं ॥ी लेयर भी कट कर लिया है तो यह सारी दिखाओ में इसकी कट कर लिया तो यह पहले है मैंने कट कर लिए तो यह दो फोर Professional कट करिए है चुटी पतली पतली करिये है आप चाहेँ थृ क्यों प्रिक आप meinem केके कमे YouTube पे ऐसा मुझे नहीं लगता कि शायद में ऐसा कोई वीडियो अभी तक आया है तो आप जब देखेगा लार्स तक तो यह स्टॉबरी क्रश है मालास का मैंने लिया है यहां मैं वन टेबल स्पून के सम्तिंग में स्टॉबरी क्रश ले रही है और इसमें मैं वाटर एड कर आरे करें के इसका फ्लेवर कें बना लेती हूं पानी का जिस्से मैं अपने स्पॉंज को सोई ऑगी ऐसी मैंने पिस्टी वीडियो में वी पैनैप्ल का भी बनाया था आपने देखा होगा अग्रे पिछली वीडियो तो मैंने इसी तरह से पाइनेपल फ्लेवर में भी वाटर बना लिया था इसे एक स्पॉंज में भी फ्लेवर आ जाता है तो यहां मैंने बना लिया है यह तो यहां मैंने इसको अच्छे से मिक्स करके इसको वाटर करके इसको सुक करने के लिए यह मैंने के के लिए बनाया है तकि स्पोंज पे फ्लेवर आजाए स्टावरी का क्योंकि हम रिए के बना रही हूं और यहां मैं फिलिंग का यूज़ करके बना रही हूं आप क्रिश्ट के से रात भी बना सकते हो तो यहां मैंने अब स्पोंज लिया है यह लास्ट लेयर है सबसे पहले मैं इसको लिएंगी और फिर मैं यहां पर इसको सोक कर दोंगी इसी वाटर से इस ताकि इस ट्रॉबरी का फ्लिवर अच्छे से इसमें आ जाए तो इसको मैं यहां सोक कर रही हूं तो आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करिएगा और कमेंट करके भी मुझे बता दीजेगा कि आपको कैसा लगा तो लास्ट तक जरूर देखेगा एक बहुत ही बीटिफुल डॉल केक है यह तो यहां मैंने अच्छे से सोक कर लिया है अपने स् कर लिया है और यहां पहले मैं इस पर लगा देती हूं थोड़ा सा तक कि और अच्छा फ्लेवर आ जाए स्पॉंज में सोक तो हमने कराई था स्ट्रॉबरी फ्लेवर वाटर से लेकिन अब हम मैं क्रश्च और लगा रही हूं मैं ताक यह और अच्छा फ्लेवर आए अवक मैंने क्रीम कर लिया है और इससे मैं साइड में पहले लगा लेती हूं कि तो यहां मैंने साइड में लगा लिया है आप नॉर्मल भी ऐसे जैसे नॉर्मल लगाते हैं वैसे पहले विज़े मैं लगा है के वीडियो में वैसे भी कर सकते हैं यहां मुझे फिलिंग लगानी ह इससे finger कर लीए तो इसलिए मैंने गेप दिया है बीच में तो जो पीचमे गैप आप देखयों इस में लगाउंगी अपनी हमें यह आम क्रश स़से कम कर रहे हूँ कि यह मैं फिलिंग कर कुए आप ढूर्बर है जो करके भी बना सकते होगर आपको बनाना है तो तो यह मालाज की फिलिंग है इस ट्रॉब्री फ्लेवर की अब इसको मैं हाप में पीच में गैप से हैं मैं इसको फिल कर दूँगी तो यह वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज मुझे बताएगा मैं वीडियो को लाइक पी जरू करेंगा और अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बटन को भी आप जरूर दबाएगा तो इस तरह से मैं हाप अपनी फिलिंग को इसमें फिल कर लेती हूं पूरे केक में तो नोटिफिकेशन ब है कि वर्यों के लिए मैं यहाँ 500ग का इस पॉंज लिया है यह मैंने प्रिमिक से बनाया है तो इसको मैं यहां पर इच्छे से फिल कर दिया है यहां पर इच्छे से फिल हो चुकी है मेरे फिलिंग लगा लिए है आप नवर गर्श्ट भी लगा सकते हूं दो इसे नॉर्मर मैंने पिछली वीडियो में है तो यह मैंने इसको अच्छे कर लिया है केक को उपने साही लियर्स कम्लिट करके यहां मैंने पिंक कलर की क्रीम से इसको कवर कर दिया है और एंवन नोजल से बॉडर दिया है यहां यह मिरर है इसको मैंने आइस क्रीम से स्टिक कर लिया है और मैं इसको अपने केक में लगाऊंगी और यहां पर डॉल को फ लगाए हैं मेकप थेम का तो वो भी आप देख लीजिए यह फॉंडेंट से बना हुआ है और मिरर पे भी मैंने क्रीम लगा दिया है और इसकी ड्रेस को मैंने क्रीम से कवर कर दिया डॉल की अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरू लाइक करिएगा